नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 17 जनवरी, दिन बुधवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Nitish कैबिनेट की बैठक में 18 एजेंडों पर लगी मुहर। Bihar के 3.77 crore लोग हुए गरीबी रेखा से बाहर। ration card बनवाने हेतु आवश्यक दस्तावेज का विवरण। Bihar में भूमि बंदोबस्त व सर्वेक्षण का काम इस दिन तक होगा पूरा। भारत और अफगानिस्तान के बीच तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला आज। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Sports Authority of India में 214 रिक्त पदों पर निकली भर्ती। Sports Authority of India में कोच के 214 रिक्त पदों के लिए भर्ती निकली है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह एसएआई की official website sports authority of India dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 30 जनवरी 2024 शाम 5 बजे तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो पद के अनुसार योग्यता अलग अलग निर्धारित की गई है। ऐसे में आवेदन करने के इच्छुक उम्मीदवार आवेदन करने से पहले इसको लेकर जारी किए गए अधिसूचना को एक बार जरूर देख लें। Nitish कैबिनेट की बैठक में 18 एजेंडों पर लगी मुहर। बीते दिन Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में कुल 18 एजेंडों पर मुहर लगाई गई है, जिसके तहत मोटर यान अधिनियम 1988 की धारा 146 की उपधारा 2 के संगत प्रावधानों के आलोक में राज्य सरकार के स्वामित्व वाले बीमा रहित मोटर वाहनों से हुई दुर्घटना में मृतक के आश्रितों को 5 लाख रुपए तथा गंभीर रूप से घायल पीड़ितों को 2,50,000 रुपए मुआवजे के रूप में दिए जाने की स्वीकृति दी गई है। निर्माण कार्य श्रेणी की जीएसटी दर में 12% से 18% की वृद्धि परिप्रेक्ष्य में राज्य सरकार के अंतर्गत कार्य संविदा से संबंधित भुगतान हेतु प्रक्रिया का निर्धारण, सिडबी क्लस्टर विकास निधि के कार्यान्वयन हेतु मानक संचालन प्रक्रिया निर्धारित करने के संबंध में विभिन्न वर्गों के गरीब परिवारों के आर्थिक विकास के लिए Bihar लघु उद्यमी योजना की स्वीकृति के संबंध में मोकामा क्षेत्र से जल निकासी के लिए सिंटेज सहित कुल राशि चालीस करोड़ छप्पन लाख पंद्रह हजार एक सौ की स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज सिस्टम योजना की स्वीकृति। किडनी प्रत्यारोपण के बाद मरीज के दवा सेवन के लिए पहले साल में दो लाख सोलह हजार रुपए मिलेंगे। दुर्गावती जलाशय परियोजना का पंचम पुनरीक्षित राशि एक हजार दो सौ तिरसठ करोड़ तीस लाख रुपए की प्रशासनिक स्वीकृति दी गई है। दिल्ली स्थित Bihar निवास का पुनर्विकास होगा, इसके लिए एक सौ इक्कीस करोड़ तिरासी लाख रुपए की राशि की स्वीकृति दी गई है। इसके साथ ही कई अन्य एजेंडों पर भी मुहर लगाई गई। Bihar के 3.77 crore लोग हुए गरीबी रेखा से बाहर। नीति आयोग की ओर से जारी किए गए ताजा रिपोर्ट से यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि Bihar में पिछले 9 साल में गरीबी रेखा से ऊपर आने वाले लोगों की संख्या 3.77 crore है। बता दें कि इस रिपोर्ट के आधार पर सूबे में गरीबी स्तर इक्यावन दशमलव आठ नौ से तीन तीन सात छह फीसदी पर आ गया है। वहीं अगर देश की बात करें तो देश में पिछले 9 साल में गरीबी रेखा से बाहर आने वाले लोगों का स्तर चौबीस दशमलव आठ दो करोड़ है। हालांकि इस लिस्ट में पहले स्थान पर उत्तर प्रदेश है, जहां गरीबी रेखा से बाहर आने वाले लोगों की संख्या पाँच दशमलव नौ चार करोड़ है, जिसके बाद इस लिस्ट में तीन दशमलव सात सात करोड़ की संख्या के साथ बिहार है और तीसरे स्थान पर दो दशमलव तीन शून्य करोड़ की संख्या के साथ मध्य प्रदेश है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बहुआयामी गरीबी को स्वास्थ्य, शिक्षा और जीवन स्तर में सुधार के जरिए मापा जाता है। नीति आयोग ने सोमवार को यह रिपोर्ट जारी किया है। वहीं गरीबी में आई कमी का श्रेय काफी हद तक सरकार की तरफ से लागू की गई योजनाओं को दिया जाता है। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Gurmeet Choudhary के बारे में। Gurmeet Choudhary एक भारतीय अभिनेता और मार्शल आर्टिस्ट हैं और उनका जन्म भागलपुर के जयरामपुर गांव बिहार में हुआ था। उन्हें 2009 की टेलीविजन श्रृंखला रामायण में राम, गीत हुई सबसे पढ़ाई में मान सिंह खुराना और पुनर्विवाह जिंदगी मिलेगी दोबारा में यश सूरज प्रताप सिंधना के किरदार के लिए जाना जाता है। 2012 में Gurmeet Choudhary ने झलक दिखला जा पांच में भाग लिया और विजेता बनकर उभरे। उन्होंने नच बलिए छह और फियर फैक्टर खतरों के खिलाड़ी पांच में भी भाग लिया और दोनों में प्रथम रनर अप के रूप में उभरे। बॉलीवुड फिल्म उद्योग में Gurmeet Choudhary का पहला प्रवेश 2015 में हुआ था, जब उन्हें फॉक्स स्टूडियोज इंडिया और विशेष फिल्म्स द्वारा निर्मित मनोवैज्ञानिक थ्रिलर खामोशियां में जयदेव के चरित्र के रूप में चुना गया था। ration card बनवाने हेतु आवश्यक दस्तावेज का विवरण। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो ration card बनवाना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार सरकार के खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के द्वारा आईपीआरडी बिहार के तहत एक पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि ration card बनवाने के लिए हमें कौन-कौन से दस्तावेज की जरूरत पड़ती है और हमें इसे बनवाने के लिए कहाँ जा सकते हैं। जारी किए गए पोस्ट के अनुसार ration card बनवाने के लिए जिन दस्तावेजों की जरूरत होती है उनमें परिवार के सभी सदस्यों के आधार कार्ड की छायाप्रति, संपूर्ण परिवार की तीन फोटोग्राफ, आवासीय प्रमाण पत्र, खाताधारी एवं बैंक का नाम, खाता संख्या एवं आईएफएससी कोड का नंबर और बैंक पासबुक के पहले पेज की छाया प्रति शामिल है। बता दें कि ration card बनवाने के लिए अनुमंडल एवं प्रखंड कार्यालय के आरटीपीएस काउंटर से संपर्क किया जा सकता है। वहीं ऑनलाइन आवेदन करने के लिए H T T P S colon slash slash R C online dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर आवेदन किया जा सकता है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच छह एक नौ चार और एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच एक नौ छह सात पर संपर्क किया जा सकता है। स्वच्छता में बिहार के इस सदर अस्पताल को मिला प्रथम पुरस्कार। बिहार में राज्य स्तरीय टीम के मूल्यांकन के बाद स्वच्छता में बेहतर प्रदर्शन करने पर राज्य में सदर अस्पताल shiekhpura को भारत सरकार के महत्वाकांक्षी योजना स्वच्छ भारत अभियान के अंतर्गत प्रथम पुरस्कार मिला है। बता दें कि इसका मुख्य उद्देश्य स्वच्छता को बढ़ावा देना है। इस बारे में Sheikhpura civil surgeon doctor Ashok Kumar Singh के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि भारत में स्वच्छता को बढ़ावा देने और स्वास्थ्य सुविधाओं में गुणवत्ता के लिए स्वच्छ भारत अभियान के तहत स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा इसकी शुरुआत की गई है, जिसमें बिहार के अलग अलग जिलों के सदर अस्पताल, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, अनुमंडल अस्पताल एवं रेफरल अस्पताल के द्वारा किए जा रहे कार्यों का मूल्यांकन किया गया है, जिसमें सदर अस्पताल shiekhpura का प्रथम स्थान मिला है। बता दें कि अब सदर अस्पताल shiekhpura को प्रथम स्थान आने पर इनाम के रूप में पचास लाख रुपए दिए जाएंगे, जिससे सदर अस्पताल के डेवलपमेंट में और गति प्राप्त होगी और साथ ही इस पैसों का 25 प्रतिशत सभी कर्मियों और चिकित्सकों को इंसेंटिव के रूप में दिया जाएगा। इसके अलावा 75 प्रतिशत हिस्सा अस्पताल के कायाकल्प में लगाया जाएगा। बिहार की राजधानी के सभी स्कूल अभी रहेंगे बंद। बढ़ते ठंड और शीतलहर को देखते हुए patna डीएम की ओर से एक नया आदेश जारी करते हुए यह जानकारी दे दी गई है कि बिहार की राजधानी patna के आठवीं तक सभी सरकारी व निजी स्कूल आगामी 20 जनवरी तक बंद रहेंगे। मालूम हो कि पहले आठवीं तक के कक्षा के संचालन पर 16 जनवरी 2024 तक रोक लगाई गई थी, जिसे अब बढ़ाकर 20 जनवरी 2024 तक कर दिया गया है। वहीं इसके अलावा जिला प्रशासन की ओर से कक्षा नौवीं से ऊपर की शैक्षणिक गतिविधियों को पहले के आदेश के अनुरूप सुबह नौ बजे से दोपहर तीन बजे तक सावधानी के साथ संचालित करने का निर्देश दिया गया है। वहीं मिशन दक्ष तथा बोर्ड परीक्षा को लेकर संचालित किए जाने वाली विशेष कक्षाओं का संचालन जारी रहेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह आदेश 20 जनवरी 2024 तक प्रभावी रहने वाला है। वहीं इसके अलावा muzaffarpur, भागलपुर और सारण में भी कक्षा आठवीं तक के सभी स्कूल 20 जनवरी तक बंद रहेंगे। रबी फसलों पर ड्रोन से कीटनाशी के छिड़काव के लिए मिलेगा 50 प्रतिशत अनुदान। बिहार सरकार के कृषि विभाग के द्वारा रबी फसल पर ड्रोन से कीटनाशी का छिड़काव करवाने के लिए 50 प्रतिशत का अनुदान दिया जाएगा। बता दें कि एक एकड़ पर दो सौ रुपए का अनुदान मिलेगा। वहीं एक किसान को 10 एकड़ जमीन पर कीटनाशी के छिड़काव के लिए अनुदान दिया जाएगा। हालांकि इसका फायदा लेने के लिए किसानों को डीबीटी पोर्टल पर जाकर अपना ऑनलाइन आवेदन करना होगा। मालूम हो कि इस काम को पूरा करने के लिए विभाग की ओर से एजेंसी का भी चयन कर लिया गया है और इस काम की शुरुआत बिहार के बेगूसराय से अठारह जनवरी दो हज़ार चौबीस से की जाने वाली है। वहीं अगले साल से नैनो यूरिया और नैनो डीएपी का भी छिड़काव किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ड्रोन की मदद से कम खर्च और दूरस्थ स्थानों पर कीटनाशी का छिड़काव किया जा सकता है। वहीं इसके अलावा शरीर पर पड़ने वाले दुष्प्रभाव से भी बचा जा सकता है। खेती की लागत कम होगी, कीटनाशी और खड़ा की बर्बादी रुकेगी और साथ ही पानी की भी बचत होगी। बिहार में भूमि बंदोबस्त व सर्वेक्षण का काम इस दिन तक होगा पूरा। राज्य के 20 जिलों में, जिनमें बेगूसराय, lakhisarai, khagaria, पूर्णिया, katihar, अररिया, kishanganj, सुपौल, सहरसा, madhepura, पश्चिमी चंपारण, sheohar, sitamarhi, जमुई, बांका, shiekhpura, nalanda, jehanabad, मुंगेर व अरवल के 220 अंचलों के 16,228 गांवों में इस साल मार्च तक भूमि सर्वेक्षण और बंदोबस्त कार्य पूरे कर लिए जाएंगे। वहीं इसके बाद शेष अठारह जिलों के अट्ठाईस गाँव में नवंबर तक भूमि सर्वेक्षण और बंदोबस्त कार्य पूर्ण करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भूमि सर्वेक्षण और बंदोबस्त कार्य पांच चरणों में पूरा किया जा रहा है, जिसमें पहले दो चरणों का कार्य मार्च तक पूरा कर लिया जाएगा। वहीं तीसरे चरण में छह जिलों के 102 प्रखंडों में आठ हजार आठ सौ बासठ गांव में भूमि सर्वेक्षण और बंदोबस्त कार्य किया जाएगा। इसके बाद चौथे चरण में सात जिलों के 103 अंचलों के बारह हजार तीन सौ बयालीस गाँव में और पांचवें चरण में राज्य के पांच जिलों के 109 अंचलों के सात हजार पाँच सौ सत्तासी गाँव में भूमि सर्वेक्षण और बंदोबस्त कार्य को पूरा किया जाएगा।
बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे vaishali संग्रहालय के बारे में। vaishali संग्रहालय प्राचीन vaishali की खुदाई के दौरान मिली प्राचीन वस्तुओं को प्रदर्शित करता है। कलाकृतियों को सुरक्षित रखने के लिए 1971 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा स्थापित किया गया था। संग्रहालय में पाल काल से संबंधित बुद्ध की मूर्ति की बेशकीमती संपत्ति प्रदर्शित है, जिसमें उन्हें एक सुंदर मुकुट, शानदार हार और अन्य आभूषणों से सजाया गया है। भूमि स्पर्श मुद्रा में बुद्ध की एक उल्लेखनीय बिना सिर वाली मूर्ति है। प्रदर्शनों में एक स्थानीय ग्रामीण द्वारा प्राचीन वस्तुओं का एक असाधारण संग्रह है जो स्वतंत्रता पूर्व युग का है। इन्हें संग्रहालयों को दान कर दिया गया। संग्रहालय में विष्णु और उमा शंकर की मूर्तियां मौजूद है और बंदर, सांप, घोड़े, बैल आदि जैसे मनुष्यों और जानवरों की मूर्तियां हैं। संग्रहालय में मध्ययुगीन संस्कृतियों और मौर्य, गुप्त, कुषाणों के शासनकाल को प्रदर्शित करने वाली 2000 से अधिक प्राचीन वस्तुएं हैं। संग्रहालय तीसरी गैलरी में लोहे और तांबे के उपकरण जैसे चाकू, कील, घंटी आदि प्रदर्शित करता है। चौथी गैलरी में मिट्टी के बर्तन जैसे पकवान, लघु बर्तन, फूलदान, कटोरा, दीपक, स्याही का बर्तन, ढक्कन वाली घंटी, स्प्रिंकलर और टोंटी आदि प्रदर्शित है। ये सभी vaishali के समृद्ध इतिहास का प्रदर्शन है। बिहार में आईपीएल और इंटरनेशनल मैच होने पर तेजस्वी यादव का बयान। बिहार भी खेल के क्षेत्र में और आगे बढ़ सके, इसके लिए बिहार सरकार की ओर से काफी ध्यान दिया जा रहा है। वहीं बीते दिन बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा मीडिया से बात करते हुए कहा गया कि बिहार में आईपीएल, इंटरनेशनल और इंडिया का भी मैच आयोजित किया जाएगा। उन्होंने कहा कि इसका आयोजन हम लोग कराएंगे, धैर्य रखने की जरूरत है। हम लोगों की कोशिश है कि बिहार में खेल कूद को आगे बढ़ाएं। उन्होंने कहा कि हम लोगों को हर जगह काम करना है, चाहे पढ़ाई लिखाई हो, खेल कूद हो या स्वास्थ्य व्यवस्था हो, इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हो या फिर किसानों की बात हो। हमारे नीतीश सरकार के नेतृत्व में हर एक पहलुओं पर देखा जा रहा है और उस पर विकास करने का काम किया जा रहा है। बिहार की जनता को हम इतना जरूर कहेंगे कि आने वाले दिनों में जब स्टेडियम का निर्माण हो जाएगा तो आईपीएल मैच, इंटरनेशनल और इंडिया के मैच का आयोजन भी हम लोग कराएंगे। धैर्य रखने की जरूरत है। पंकज त्रिपाठी की फिल्म मैं अटल हूं का ट्रेलर दो हुआ रिलीज। बिहार के लाल और बॉलीवुड के जाने माने कलाकारों में से एक पंकज त्रिपाठी इन दिनों अपनी आने वाली फिल्म मैं अटल हूं को लेकर काफी सुर्खियों में बने हुए हैं। इसी कड़ी में अब उनकी इस फिल्म का ट्रेलर दो भी रिलीज हो गया है, जिसमें राम जन्मभूमि और कारगिल युद्ध की झलक दिखाई गई है और साथ ही यह भी दिखाया गया है कि पंकज त्रिपाठी कारगिल युद्ध के बारे में बोलते हैं कि पाकिस्तान को बता दें कि भारत का प्रधानमंत्री जंग जीतने के बाद ही बात करेगा। बता दें कि फिल्म देश के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के जीवन पर आधारित है, जिसमें राम मंदिर के निर्माण के लिए अटल बिहारी वाजपेयी की संकल्प को भी दिखाया गया है। वहीं इसके अलावा इस फिल्म में देश प्रेम और अंतर्राष्ट्रीय मसलों से जुड़े अन्य मुद्दों को भी दिखाया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह फिल्म उन्नीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को रिलीज होने वाली है। वहीं इस फिल्म में पंकज त्रिपाठी अपने किरदार में पूरी तरह ढले हुए नजर आ रहे हैं।
Bihar में खुलेंगे 202 कृषि क्लिनिक। बिहार में युवाओं को रोजगार मिल सके और साथ ही किसानों की आमदनी भी बढ़ सके, इसके लिए बिहार के 101 अनुमंडलों में 202 कृषि क्लिनिक की स्थापना की जाएगी। ऐसे में इसके लिए कुल 646 आवेदन विभाग को मिले हैं, जिनमें से 202 का चयन किया जाएगा। बता दें कि राज्य सरकार की ओर से इसके लिए दो दो लाख रुपए का अनुदान भी दिया जाएगा। इस बारे में कृषि मंत्री कुमार सर्वजीत के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि चयनित हुए आवेदकों को राज्य सरकार की ओर से कृषि क्लिनिक स्थापित करने के लिए दो लाख रुपए उपलब्ध करवाए जाएंगे, जिसमें किसानों को फसल उत्पादन संबंधित सभी सेवाएं जैसे मिट्टी जांच, बीज विश्लेषण की सुविधा, कीट व्याधि प्रबंधन संबंधित सुझाव समेत कई चीजों के बारे में सेवाएं उपलब्ध करवाई जाएंगी। ट्रेन लेट होने पर मुफ्त में पाई ये सुविधा। कई बार सर्दियों के मौसम में कुहासे की वजह से हमारी ट्रेन लेट हो जाती है, जिस पर हम सफर करने के लिए अपना टिकट कटवाते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि आईआरसीटीसी के नियम के अनुसार अगर हमारी ट्रेन किसी कारण से दो घंटे या उससे ज्यादा देर तक लेट होती है तो रेलवे की ओर से यात्रियों को मुफ्त में कुछ सुविधाएं उपलब्ध करवाई जाती है। लेकिन बता दें कि ये सुविधा केवल शताब्दी, राजधानी और दुरंतो ट्रेनों में उपलब्ध करवाई जाती है। मालूम हो कि इन ट्रेनों के लेट होने पर यात्रियों को आईआरसीटीसी की ओर से दोपहर और रात के खाने में चावल, दाल, अचार जैसे भोजन परोसे जाते हैं। इसके साथ ही समय के अनुसार दो बिस्कुट के साथ चाय भी या कॉफी भी दी जाती है। इसके अलावा आईआरसीटीसी भारतीय रेलवे के विभिन्न रेलवे स्टेशनों पर मुफ्त में वेटिंग रूम में ठहरने की व्यवस्था कर सकता है। प्रतीक्षालय सुविधा का लाभ उठाने वाले सभी यात्रियों को अपना आरक्षण टिकट दिखाना होगा। वहीं विभिन्न श्रेणियों के लिए अलग अलग प्रतीक्षालय है। वहीं कोहरे के कारण तीन घंटे या इससे ज्यादा की देरी से चल रही है तो एक बार टिकट कैंसिल कराकर पूरा रिफंड पा सकते हैं। बिहार में ठंड का कहर जारी। बिहार के अधिकांश हिस्से में कोहरे के साथ शीतलहर जारी है। भीषण ठंड का कहर कम होने की जगह बढ़ता ही जा रहा। ठंडी हवाओं के कारण कनकनी बरकरार है। मौसम विभाग की माने तो अगले दो दिनों तक राहत मिलने के कोई आसार नहीं है। बिहार के लिए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग की माने तो सत्रह और अठारह जनवरी को बिहार के कई बिहार के कई जिलों में बारिश होने की भी संभावना जताई गई है। मौसम विभाग का कहना है कि हिमालय के पश्चिमी हिस्से से आ रही सर्द पछुआ हवा का प्रभाव पूरे बिहार पर पड़ रहा है। लिहाजा न्यूनतम तापमान में तीन डिग्री सेल्सियस तक गिरावट आने की संभावना है। वहीं आईएमडी बिहार के द्वारा जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार आज यानी कि सत्रह जनवरी को राज्य के उत्तर बिहार एवं राज्य के दक्षिण पश्चिम भागों के एक या दो स्थानों में घना कुहासा छाए रहने की संभावना जताई गई है और येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं इसके अलावा राज्य के शेष भागों में सुबह के समय हल्के से मध्यम स्तर का कुहासा छाए रहने की संभावना जताई गई है और ग्रीन अलर्ट जारी किया गया है। आधार कार्ड से होने वाले फ्रॉड से खुद को ऐसे ही रखे सुरक्षित। आज आधार कार्ड हमारे जीवन का एक अहम हिस्सा बन गया है। आधार कार्ड के बिना हमारे कई काम ऐसे हैं जिसे पूरा नहीं किया जा सकता। यही वजह है कि आज आधार कार्ड प्रथम प्राथमिकता बन गई है, जिस वजह से कभी-कभी आधार कार्ड की वजह से हमें फ्रॉड जैसे मामले भी सुनने को मिलते रहते हैं। ऐसे में अगर आप चाहते हैं कि आधार कार्ड की वजह से आपके साथ कोई फ्रॉड न हो तो बायोमेट्रिक्स को लॉक कर इस तरह की फ्रॉड से बचा जा सकता है। इसके लिए आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने होंगे। सबसे पहले यूआईडीएआई की official website H T T P S colon slash slash U I D A I dot G O V dot इन स्लैश पर जाएं, यहां माय आधार और फिर आधार लॉक अनलॉक पर क्लिक करें। अपना आधार नंबर और अपने पंजीकृत मोबाइल नंबर पर प्राप्त ओटीपी दर्ज करें। बायोमेट्रिक लॉक इनेबल करें, चुनें और चार अंकों का पिन दर्ज करें। इसके बाद आपका बायोमेट्रिक्स लॉक कर दिया जाएगा और आपको एक पुष्टिकरण एसएमएस प्राप्त हो जाएगा। वहीं इसके अलावा अगर आप यह काम एम आधार ऐप से भी कर सकते हैं। इसके लिए अपने स्मार्टफोन में एम आधार ऐप डाउनलोड और इंस्टॉल करें, अपना आधार नंबर रजिस्टर करें और एक पिन सेट कर ले। अपने आधार प्रोफाइल तक पहुंचे और थ्री डॉट पर क्लिक करें, नीचे स्क्रॉल करें और बायोमेट्रिक लॉक चुनें, बायोमेट्रिक लॉक इनेबल करें और अपना पिन दर्ज करें और अब आपका बायोमेट्रिक्स लॉक हो जाएगा। सिख श्रद्धालु सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के तीन सौ सत्तावन प्रकाशोत्सव को लेकर काफी उत्साहित है। सिखों का यह पर्व बड़े ही धूमधाम से patna साहिब तख्त श्री हरिमंदिर साहिब गुरुद्वारा में मनाया जा रहा। प्रकाश पर्व को लेकर कई श्रद्धालु पहुंच रहे हैं। एक भव्य नगर कीर्तन गायघाट से प्रकाश पर्व को लेकर निकाली गई। इस भव्य नगर कीर्तन के दौरान तख्त साहिब को रथ पर रखकर नगर भ्रमण करवाया गया। हजारों की संख्या में सिख श्रद्धालु इसमें शामिल भी हुए। इस नगर कीर्तन के साथ ही अखंड पाठ का आयोजन भी शुरू हुआ है। इस दौरान कई पंजाब से लेकर पहुंचे थे तो जिन्होंने एक से बढ़कर एक करतब दिखाया। मालूम हो कि आज यानी 17 जनवरी को प्रकाशोत्सव मनाया जाने वाला है। सुबह 9 बजे से निशान साहिब की सेवा शुरू होने वाली है। वहीं दीवान शाम के समय 4 बजे तक सजाया जाएगा और 8 बजे के करीब में कवि दरबार सजने वाला है। बिहार में seat sharing पर विजय चौधरी का बड़ा बयान। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर इंडिया गठबंधन की seat sharing को लेकर वित्त मंत्री विजय चौधरी के द्वारा अपना बयान दिया गया है। उन्होंने कहा कि इंडिया घटक दलों में नाराजगी की कोई बात नहीं है, यह सिर्फ मीडिया के एक वर्ग का भ्रम है। हमारी पार्टी में न कोई नाराज है न किसी तकलीफ में है। उन्होंने कहा कि चीजें जल्दी तय हो ये अच्छी बात है, seat sharing जल्द होता तो अच्छा होता, इसे लेकर सब लोग लगे हैं, लेकिन हमारे गठबंधन में कोई नाराज नहीं है। हमारे गठबंधन का स्वरूप अलग है। आरजेडी के साथ पहले से कांग्रेस और वामपंथी दलों का समझौता था, वे पहले से साथ थे, उनके बीच समझौता भी हो गया है। पिछले दशकों में गरीबी कम करने या लोगों को गरीबी रेखा से ऊपर उठाने को लेकर नीति आयोग और यूएनडीपी की एक संयुक्त रिपोर्ट आई है। बिहार के लोगों को बताते हुए प्रसन्नता हो रही है कि गरीबी को हटाने में बिहार प्रदेश सफल रहा है। Nitish Kumar 2005 से ही हमारे सीएम है और उनके शासनकाल में बिहार ने विकास के नए आयाम स्थापित किए हैं। हमारे लिए गर्व की बात है कि इसकी पहचान न केवल देश ले रहा बल्कि अंतर्राष्ट्रीय तक यह बात हो रही। आने वाले समय में Nitish Kumar के नेतृत्व में बिहार का भविष्य चमकदार होगा। सीएम नीतीश के एनडीए में जाने के सवाल पर राहुल गांधी का तंज। इन दिनों राजनीतिक गलियारों में ऐसी चर्चाएं चल रही हैं कि बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar एक बार फिर से एनडीए में शामिल हो सकते हैं। वहीं जब यह सवाल मीडिया के द्वारा राहुल गांधी से मणिपुर के कोहिमा में भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान पूछा गया तो उन्होंने तंज कसा। उन्होंने कहा कि इंडिया गठबंधन काफी बेहतर स्थिति में है, आने वाले लोकसभा चुनाव में वह अच्छी लड़ाई लड़ेगा और चुनाव भी जीतेगा। वहीं सीएम नीतीश के एनडीए में जाने के सवाल पर न में सर हिलाते हुए राहुल गांधी के द्वारा कहा गया कि फ्रैंकली बोलूं तो मीडिया इन चीजों को बहुत ओवर प्ले करता है। जिस तरह से बात होती है, जो ह्यूमर होता है, भाईचारा होता है, उसको बताया नहीं जाता। उन्होंने कहा कि मीडिया एक चीज को उठाकर मेन मुद्दा उसको ही बना देता है। इंडिया गठबंधन के नेताओं के बीच आपसी समझदारी और सम्मान है। इस गठबंधन का मूल उद्देश्य भाजपा के खिलाफ लड़ाई है। सीएम नीतीश के संयोजक पद को ठुकराने पर प्रशांत किशोर का बयान। चुनावी राजनीति रणनीतिकार एवं जनसुराज के सूत्रधार प्रशांत किशोर के द्वारा बीते दिन बेगूसराय में मीडिया से बातचीत करते हुए बताया गया कि मुख्यमंत्री Nitish Kumar के द्वारा किस वजह से इंडिया गठबंधन के संयोजक पद को ठुकराया गया है। उन्होंने कहा कि Nitish Kumar की राजनीतिक पारी का यह अंतिम दौर चल रहा है। उन्होंने कहा कि Nitish Kumar को खुद ही नहीं मालूम कि वो क्या बनना चाहते हैं या कहाँ रहना चाहते हैं। वो कभी एनडीए में, कभी यूपीए में, कभी कन्वीनर में तो कभी प्रधानमंत्री के दावेदार बनना चाहते हैं। ये उनके मन की खुशफहमी है कि पूरा देश चाहता है कि उन्हें प्रधानमंत्री बना दिया जाए। राजद का एक भी सांसद लोकसभा में नहीं है, लेकिन जब लोग उनसे पूछते हैं कि लालू या तेजस्वी बताइए कि देश का प्रधानमंत्री कौन होगा, जब आपका एक भी सांसद नहीं है तो आप देश के प्रधानमंत्री कैसे तय करेंगे। भारत और अफगानिस्तान के बीच तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला आज। भारत और अफगानिस्तान के बीच तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला आज यानी कि 17 जनवरी को बैंगलोर के एन चिन्नास्वामी स्टेडियम में शाम सात बजे से खेला जाने वाला है। बता दें कि भारत और अफगानिस्तान के बीच तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज में दो मैच टीम इंडिया ने जीतते हुए सीरीज को अपने नाम कर लिया है। ऐसे में आज खेले जाने वाले तीसरे और अंतिम मुकाबले में जीत दर्ज करते हुए भारतीय टीम सीरीज में क्लीन स्वीप करने का प्रयास करेगी। भारत और अफगानिस्तान की टीमें अब तक टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सात बार आमने सामने हुई। यहाँ एक भी बार अफगानिस्तान को जीत हासिल नहीं हुई है। अफगान टीम को छह मैचों में हार का सामना करना पड़ा है और एक मैच बेनतीजा रहा। बता दें कि स्पोर्ट्स अठारह चैनल पर मैच का सीधा प्रसारण होगा। इसके अलावा कलर सिनेप्लेक्स पर भी इस मुकाबले का सीधा प्रसारण देखने को मिलेगा। ओटीटी में यह मैच जियो सिनेमा एप्लीकेशन पर लाइव होगा। इसके अलावा जियो सिनेमा की वेबसाइट पर भी यह मुकाबला लाइव देखा जा सकता है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। मुगल बादशाह अकबर ने 1601 को असीरगढ़ के अभेद किले में प्रवेश किया। स्वतंत्रता सेनानी नेताजी सुभाष चंद्र बोस कलकत्ता से जर्मनी के लिए 1941 में रवाना हुए। इंग्लैंड के खिलाफ भारतीय क्रिकेटर अजरुद्दीन ने उन्नीस सौ पचासी में दूसरा टेस्ट शतक लगाया। भारतीय ओलंपिक संघ के महासचिव रणधीर सिंह ने अपने पद से 2009 में इस्तीफा दिया। अठारह सौ अट्ठासी में भारत के प्रसिद्ध निबंधकार, व्यंग्यकार और साहित्यकार बाबू गुलाब राय का जन्म हुआ। उन्नीस सौ पाँच में भारतीय गणितज्ञ डी आर कापरेकर का जन्म हुआ। उन्नीस सौ आठ में भारतीय सिनेमा के निर्माता, निर्देशक तथा अभिनेता एल वी प्रसाद का जन्म हुआ। उन्नीस सौ सत्रह में अभिनेता तथा राजनेता एम जी रामचंद्रन का जन्म हुआ। उन्नीस सौ अठारह में मशहूर फिल्म निर्माता निर्देशक कमाल अमरोही का जन्म हुआ। उन्नीस सौ तीस में सर्वोत्तम पत्रिकाओं के प्रथम संपादक अरविंद कुमार का जन्म हुआ। उन्नीस सौ इकतालीस में प्रसिद्ध लेखक महावीर शरण जैन का जन्म हुआ। उन्नीस सौ पैंतालीस में हिंदी फिल्मों के गीतकार एवं पटकथा लेखक जावेद अख्तर का जन्म हुआ। असम के फिल्म निर्माता, प्रसिद्ध साहित्यकार एवं स्वतंत्रता सेनानी ज्योति प्रसाद अग्रवाल का उन्नीस सौ में निधन हुआ। भारत के प्रसिद्ध मार्क्सवादी राजनीतिज्ञ ज्योति बसु का 2010 में निधन हुआ। मशहूर फिल्म अभिनेत्री सुचित्रा सेन का 2014 में निधन हुआ। वायरल में आज हम बात करेंगे भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि कथित तौर पर भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र आई फोर सी द्वारा जारी एक पत्र में प्राप्तकर्ता पर कई आरोप लगाए जा रहे हैं और पत्र का जवाब मांगा जा रहा। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह पत्र फर्जी है। भारत सरकार के अधीन किसी भी संगठन द्वारा ऐसा कोई पत्र जारी नहीं किया गया है। व्हाट्सएप पर ऐसे बनाए खुद का स्टिकर। मेटा की तरफ से instant messaging feature platform WhatsApp के लिए एक नया फीचर रोल आउट किया गया है, जिसे स्टिकर मेकर के नाम से जाना जाता है। इस फीचर की मदद से आप अपनी फोटो को स्टिकर में बदल पाएंगे। अगर आप भी व्हाट्सएप पर खुद के स्टिकर को बनाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको कुछ स्टेप फॉलो करने होंगे। सबसे पहले आपको व्हाट्सएप स्टिकर ट्रे सेक्शन में जाना होगा। इसके बाद सेलेक्ट ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। फिर आपको क्रिएट स्टिकर ऑप्शन पर टैप करना होगा। इसके बाद आपको गैलरी से कोई इमेज सेलेक्ट करनी होगी। फिर आप अपनी पसंद से इमेज को कस्टमाइज करके सेंड कर पाएंगे। इस प्रोसेस को फॉलो करके स्टिकर एडिट कर पाएंगे। वहीं इसके अलावा अगर आप मौजूद स्टिकर को एडिट करना चाहते हैं तो सबसे पहले स्टिकर ट्रे ओपन करें। इसके बाद स्टिकर आइकन सेलेक्ट करें जो टेक्स्ट बॉक्स में राइट साइड होगा। फिर जिस स्टिकर को एडिट करना चाहते हैं उसे लॉन्ग प्रेस करना होगा और फिर एडिट स्टिकर पर सेलेक्ट करना होगा। स्टिकर को कस्टमाइज करने के लिए टेक्स्ट जोड़ने, स्टिकर और ड्राइंग ऑप्शन पर टैप करना होगा। फिर आप एडिटिंग स्टिकर को सेंड कर पाएंगे। डीप फेक से निपटने के लिए जल्द जारी होगा संशोधित आईटी नियम। केंद्रीय सूचना प्रौद्योगिकी और इलेक्ट्रॉनिक्स राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर के द्वारा बीते दिन जानकारी देते हुए बताया गया कि अगले सात दिनों में डीप फेक से निपटने के लिए सख्त आईटी नियमों को अधिसूचित किया जा सकता है। उन्होंने कहा कि डीप फेक को लेकर जो एडवाइजरी जारी की गई थी उसको लेकर मंचों का अनुपालन मिला जुला है। वहीं सरकार की ओर से पहले ही इस बात को स्पष्ट कर दिया गया है कि अगर डीप फेक पर सोशल मीडिया और ऑनलाइन मंचों के द्वारा उसकी सलाह को पूरी तरह से पालन नहीं किया जाता है तो नए आईटी नियम लाए जाएंगे। ऐसे में अब मंचों का अनुपालन मिला जुला देखकर आईटी नियमों के संशोधन कर इसे अधिसूचित किया जाएगा। हम प्रति हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस राज्य में सिकंदराबाद परेड ग्राउंड में छठा अंतर्राष्ट्रीय पतंग और मिष्ठानन महोत्सव शुरू हुआ है? Option A Telangana, option B Jaipur, option C Delhi, option D Ayodhya. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए तेलंगाना। अगला सवाल, हाल ही में किस तिथि को आठवां सशस्त्र बल पूर्व सैनिक दिवस मनाया गया है? ऑप्शन ए बारह जनवरी, ऑप्शन बी तेरह जनवरी, ऑप्शन सी चौदह जनवरी, ऑप्शन डी पंद्रह जनवरी।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 14 जनवरी। अगला सवाल, हाल ही में भारत और किस देश के बीच उच्च स्तरीय कोर ग्रुप की पहली बैठक माले में संपन्न हुई है? Option A Saudi Arab, option B Kuwait, option C Sri Lanka, option D Maldives. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी मालदीव। अगला सवाल, बिहार में राज्य योजना का प्रारूप निम्न में से किसके द्वारा तैयार किया जाता है? ऑप्शन ए राज्यपाल द्वारा, ऑप्शन बी राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा, ऑप्शन सी राज्य नियोजन परिषद द्वारा, ऑप्शन डी राष्ट्रीय योजना आयोग द्वारा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी राज्य नियोजन परिषद द्वारा। अगला सवाल, बिहार में प्रथम जिला नियोजन का गठन निम्न में से कहाँ हुआ था? Option A nalanda, option B Rohtas, option C patna, option D Munger. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी मुंगेर। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर शर्मा, उमेश ऋषिदेव, रंजीत मिश्रा, रवि कुमार राम, सुजीत कुमार, अरशद अंसारी, मुकेश विकास पटेल, अनवर करीम खान, रमन कुमार सहनी, मुजफ्फर आलम, रमन कुमार, सदुल्लाह पलवी, जितेंद्र ठाकुर, अतीक खान, अंजू कुमारी, वेद प्रकाश सिंह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र के सरकारी अस्पतालों में स्वच्छता की क्या स्थिति है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।